Welcome to Chart Traders. आज हम इस वीडियो में Auto Login देखेंगे using Upstox uplink API. So normally आपको पता है कि अपस्टॉक की लॉगिन प्रोसेस में आपको कोड मैन्युअली जनरेट करना पड़ता है, ठीक है। सो मैं एक बार ये पूरा ये प्रोसेस को एक बार रन करता हूँ, फिर हम देखेंगे। सो अभी जो मैं रन करूँगा तो यहाँ पे जो प्रोसेस होगी तो ये प्रोसेस हम मैन्युअली करते हैं, ठीक है। सो मोबाइल नंबर ऐड करते हैं, टीओपी ऐड करते हैं, सिक्स डिजिट पिन ऐड करते हैं और उसके बाद यहाँ पे ये कोड जनरेट होता है, ठीक है। सो ये ये लॉगिन की पूरी प्रोसेस मैंने ऑटोमेटेड की है यूजिंग सेलेनियम। ओके, सो वो आज हम देखेंगे वीडियो में स्टेप बाय स्टेप कि आप कैसे ये जो कोड है आप ऑटोमेटिकली जनरेट कर सकते हो इन अ अपस्टॉक अकाउंट। सो उसके लिए आपको पहले क्या करना पड़ेगा, आपको टी ओ टी पी एनेबल करना पड़ेगा, ठीक है। सो टी ओ टी पी एनेबल करने के लिए आपको सिंपली अपस्टॉक्स पे जाना है, ठीक है, और लॉगिन करना है वहाँ पे अपने अकाउंट में। सो अकाउंट में लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे माय अकाउंट में जाओ, ठीक है, और यहाँ पे आपको time based T O T P enable करना है। जैसे ही एनेबल करोगे आपको क्यू आर कोड मिलेगा, ठीक है, और वो क्यू आर कोड को स्कैन करो गूगल ऑथेंटिकेटर में और की को कॉपी करके आपको पेस्ट करना है। ओके, अगेन ये प्रोसेस हम देख लेते हैं एक बार, ठीक है। सो यहाँ पे अभी सिक्स डिजिट ओ टी पी आएगा, ठीक है। एक बार हम वापस कर लेते पूरी प्रोसेस। ओके, इसको मैं वापस एनेबल करता हूँ, ठीक है। एनेबल टी ओ टी पी, वापस ओ टी पी मेरे मोबाइल फ़ोन पे आएगा, ठीक है। एनेबल करने के बाद ये क्यू आर कोड को आपको स्कैन करना है गूगल ऑथेंटिकेटर में। उससे पहले आपको ये कॉपी कर लो की को, कॉपी की, ठीक है, और इसको जो हमारी फाइल है इसमें टी ओ टी पी में यहाँ पे आप पेस्ट कर दो, ठीक है। सो इसको मैं स्कैन कर रहा हूँ गूगल ऑथेंटिकेटर में और वहाँ पे आपको क्या मिलेगा, कोड मिलेगा, ठीक है। जो आपको कोड आपके मोबाइल पे आता है वो हम टी ओ टी पी से अब फैच करेंगे ऑथेंटिकेटर से। सो वापस मैं इसको स्कैन करता हूँ ये क्यू आर कोड को, ये मैंने स्कैन कर लिया है और ये जनरेट हुआ है कोड। तो वो कोड को हम यहाँ पे कॉपी पेस्ट करेंगे।
ठीक है, सो ये एनेबल हो गया। अब एनेबल होने के बाद आपको क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस करना है। ठीक है, सो यहाँ पे आप देखो, एक बार वापस मैं रन करता हूँ। सो पहले यहाँ पे हम मोबाइल नंबर सेट करेंगे, ये बटन पे क्लिक करेंगे, ओटीपी सेट करेंगे, बटन पे क्लिक करेंगे, सिक्स डिजिट पिन सेट करेंगे और बटन पे क्लिक करेंगे। ठीक है, सो सिक्स स्टेप प्रोसेस है और सभी का आपको एक्सपार्ट फाइंड करना है। ठीक है, सो एक्सपार्ट फाइंड करने के लिए सिंपली मैंने एक्सपार्ट फाइंड किया है और आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा है ये लॉगिन का प्रोसेस आपको पता है स्टेप वन में। ठीक, फिर मैंने ये मोबाइल नंबर का एक्सपार्ट फाइंड किया, ठीक है, उसको सेट किया मोबाइल नंबर। फिर मैंने यहाँ पे मेरा बटन पे क्लिक किया, ठीक, फिर T O T P generate किया यहाँ पे। ठीक है, सो टी ओ टी पी को मैंने यहाँ पे सेट किया, अगेन वो मोबाइल पे मैंने क्लिक किया, फिर मैंने पिन कोड सेट किया जो मेरा सिक्स डिजिट का पिन कोड है वो, ओके, और मैंने वापस वो बटन पे क्लिक किया। सो फाइनली जो जनरेट होगी यूआरएल उसमें कोड आफ्टर के बाद सिक्स डिजिट मैंने फैच किए। ठीक है, सो आप यहाँ पे देख सकते हो स्टेप बाय स्टेप, ये पहला code button click, OTP button click. ठीक है, ओके, यहाँ पे सिक्स डिजिट मांग रहा है तो कुछ प्रॉब्लम है, लेट्स रन वंस अगेन। ठीक है, और six digit pin button click, और उसके बाद जो कोड जनरेट हुआ, कोड इक्वल के बाद मैंने सिक्स डिजिट फैच किया है और वो यहाँ पे मैं प्रिंट कर रहा हूँ। ठीक है, सो ये एक सिंपल कोड है ऑटो लॉगिन का। अगर आपको इस सोर्स कोड परचेज करना है तो उसकी प्राइस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखा है। If you like my video, subscribe to my channel and share with others. Thank you.